आज किस वीडियो में मैं बात करूँगा टेक्स्टॉप सपोर्ट की सैलरी के बारे में कि आपको एक स्टार्टिंग करियर में कितना सैलरी मैक्स मिल सकता है तो ज़्यदा टाम ले लिए वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों मैं देखो बता दूँ यह जो सैलरी होती है आप सोचते हो ना कि मैं किसी बहुत बड़ी मल्टी नेशनल कंपनी में जॉब कर लूँ या वहां पर जॉब मिल जाए तो हाइस पैकेज मिल जाता है दोस्तों इस वीडियो से किसी को भी ठेस पहुचाने का मेरा कोई मतलब नहीं लेकिन जो सचाई है वो मैं बता रहा हू तो दोस्त अगर आप यह सोचतों कि मल्टी नेशनल कंपनी में जॉब मिल जाएगी और डेक्स्टॉप सरपोर्ट की में आपको पचीश तीश चालिस हजार रुपए तक सेली मिल जाएगी तो आप यह बिल्कुल गलस सोचते हो आपको स्टार्टिंग 15-16 मिल जाएगी पर जा रहे हो तो वहां पर सेली आपको 20-25 मिल जाती है 15-16 मिल जाती लेकिन अगर बात करो थार्ड पार्टी पे तो आपको इतनी ज्यादा सैलरी नहीं मिलती है आपको 15-16-20 के अंदर ही आपको मिलेगी हो सकता है 12-13 CTC भी हो इससे अच्छा मैं आपको सजेस्ट करूंग पर आपको एक अच्छा कासा सैली मिलता है एक आपको अच्छी खासी सैली मिलती है बट अगर बात को सिर्फ डेक्स्टॉप सपोर्ट का तो आपको 10-12-14-15 के बीच में ही सैली पर रुखना पड़ता है और यह मैं आपको बता रहा हूं हूँ एक इनीसियल लेविल के अगर आप कंपनी स्विच कर रहे हो तो क्योंकि 30% हाइग मिलता है आपको कई बार होता है कि आपका अच्छा होता है तो कई कंपनी आपको 40% और 50% भी हाइग दे देती हैं आपकी करेंट सैलेडी में और कई वार ऐसा होता कि अगर आप ड़ाइला के पाकेश पे जॉब कर रहे हो तो अगर आपने लिनेक्स बगरार सीक लिया कि लिया या आटीफिशल इंटेलिस कुछ भी मतलब मैं यहीं बोलो कि यहीं सीको निट्वार्किंग भी हो सकता है तो हो जाता है कि धाई लाग से आपको डारेक्ट पांच लाग कपाई कि वहां पे मिल जाए तो यह भ आप एक साल दो साल तीन साल चार साल तक मैक्स काम करें इसके बाद सोचो डोमें कैसे चेंज हो और मैं आपको यहीं बोलूँगा कि फ़र्स्ट यार यानि कि पहली साल हो आप एक साल का एक्सपीरिंस लो डोमें तुरंट चेंज करने की कोशिस करो इसके बाद आपको पैसा नहीं है पैसा है बहुत है पर डिपेंड करता कि आप कितना लर्न कर रहे हो लिए पंदरा समय यह 17-20 कहीं भी मिल रही है आप करो अगर विश्ट रोतों टैग हटाओ एक साल दो साल तक प्रॉब्लम होगी इसके बाद आप सारो को सीख जाओगे और उसके बाद आप Don't forget to like, share and subscribe. Thank you so much for coming here. Jai Hind, Jai Bhairat and be safe.